आपने कभी ख्याल किया हमारे चेहरे के जो स्किन टोन्स होते हैं कितने अलग अलग होते हैं? अगर आप अपने पैरों को देखें तो हो सकता है वहाँ का स्किन टोन थोड़ा सा गोरा हो, फिर आप अपने पेट या फिर चेस्ट को देखें तो आपको लगेगा कि हाँ यहाँ भी ठीक है, लेकिन जैसे जैसे आप चेहरे की तरफ आते हैं, यानी कि अपने फेस की तरफ आते हैं, आपको ऐसा लगता है कि स्किन डल हो चुकी है। क्योंकि अधिकतर लोग साबुन का इस्तेमाल करते हैं अपने चेहरे को साफ करने के लिए, केमिकल वाले फेस वॉश का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे साबुन को इस्तेमाल करने से आप एक बात समझ लीजिए कि आपके चेहरे का जो ग्लो है ना, वो ख़त्म हो रहा है हर दिन। अगर आप साबुन का इस्तेमाल करते हैं तो याद रखें उसमें कॉस्टिक सोडा होता है। ठंडियों के मौसम में अगर आप साबुन का इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा कि आपका जो स्किन है वो कैसे ड्राई हो जा रहा है। इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप घर पर ही अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं। एक फेस मास्क भी बताऊंगा जिसका आप इस्तेमाल करेंगे, उससे आपको बहुत फायदा होगा। और जिनको चेहरे पर ग्लो चाहिए, चमक चाहिए, उनके लिए भी कुछ खास है। इस वीडियो को ध्यान से देखना। सबसे पहले अगर आप उनमें से हैं जो चाहते हैं आंखों में तेज नजर आए, आपके चेहरे पर ग्लो हो, तो वीर्य का नाश करना बंद कर दो। अगर आप वीर्य को बहा रहे हो तो याद रखें कि जो चमक आपके चेहरे पर आनी चाहिए वो कभी नहीं आएगी। आप तीस दिन का प्रयोग करके देखें, वीर्य नाश नहीं करें तीस दिनों के लिए, और फिर शीशे के सामने जाकर देखें, आप ये महसूस करेंगे कि आपका चेहरा पहले से कई गुना ज़्यादा क्लियर हो चुका है। और अगर आप डेढ़ सौ दिन के लिए पेशेंस रखते हो, वीर्य बचा लेते हो, तब तो आपको ऐसी ग्लो मिलेगी, ऐसा चमक आपके चेहरे पर आएगा, दुनिया देखेगी भाई आपको। आपने देखा होगा हर किसी के बचपन में उसके चेहरे पर ग्लो होता है, जैसे जैसे वो इंसान बड़ा होता है चेहरा डल पड़ने लगता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा चमके और ये हंड्रेड परसेंट काम करता है, आपको एक टमाटर लेना है, उसके आधे टुकड़े करने हैं। टमाटर को अच्छे तरीके से पूरे फेस पर अच्छे से रगड़ना है और टमाटर को आप तब तक अपने फेस पर रगड़ेंगे जब तक कि सिर्फ छिलका नहीं बचता। फिर आपको चेहरे को अच्छे से धो लेना है। ये करने से खास तौर पर आपके चेहरे पर गजब की ग्लो आती है। अब बारी आती है फेस मास्क की। देखो, आयुर्वेद के हिसाब से अगर हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी है तो स्किन के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। ऐसे में फेस मास्क कुछ ऐसा होना चाहिए जो प्रकृति में ठंडा हो। दोस्तों, मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग हजारों सालों से हो रहा है और ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है दोस्त। अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं करते तो आज से आप इसका इस्तेमाल करना शुरू करें। आपको एक छोटा सा टुकड़ा लेना है मुल्तानी मिट्टी का, उसको आपको पानी में रखना है, अच्छे से घोल लेना है। जब वो मिक्स हो जाए अच्छे से तो आपको उसको पूरे चेहरे पर लेप के रूप में लगाना है। पंद्रह मिनट के लिए आप इस मुल्तानी मिट्टी के लेप को रखेंगे अपने चेहरे पर। इसके बाद आप चेहरे को पानी से धो लेंगे। इस फेस मास्क की खासियत यह है कि मुल्तानी मिट्टी जो होता है ना, वो आपके रोम क्षेत्र में जमी गंदगी को बाहर निकालता है। अगर आप मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करते हैं तो दो चीज़ें याद रखें। पहला, आपको दो से तीन दिन ही हफ्ते में इसका इस्तेमाल करना है, हर दिन करने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात, जब भी मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करें, श्योर हो जाएं कि वो मुल्तानी मिट्टी हंड्रेड परसेंट नेचुरल हो और हाई क्वालिटी की हो। देखो, जिस तरह से पॉल्यूशन बढ़ रहा है और अगर कोई इंसान केमिकल वाले फेस वॉश का इस्तेमाल करता है तो जाहिर सी बात है कि 50-60 की उम्र तक आते आते उसका चेहरा 20 साल ज़्यादा उम्रदार लगेगा, यानी कि वो 40 का है तो 60 का लगेगा, 60 का है तो 80 का लगेगा। चेहरे पर रिंकल्स होंगे, दाग धब्बे होंगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप नेचुरल फेस वॉश का ही इस्तेमाल करें। इसलिए दोस्तों, मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में high quality natural face wash का लिंक दिया है। अगर आप इस फेस वॉश का इस्तेमाल करते हैं तो आपको ग्लो भी मिलेगा और आपका चेहरा अच्छे तरीके से साफ भी हो जाएगा। जिस तरह का स्किन टोन आपका बचपन में था, चेहरे पर निखार था, तेज था, वही तेज अब वापस आएगा अगर आप नेचुरल चीज़ों का प्रयोग करते हैं। इसलिए दोस्तों, मैंने आपको सबसे बेस्ट क्वालिटी फेस वॉश का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। बहुत ज़्यादा फायदा होगा अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो। कोई भी इंसान ये सारी चीज़ों को अगर फॉलो करता है, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि उसका चेहरा चमकेगा और लोग उसको देखते रह जाएंगे।